आज की क्लास में हम इसको पॉइंट वाइस कराएंगे जितने भी पॉइंट होंगे सभी पॉइंट होंगे जो के एक्जाप्डेशन में आप से पूछे जा सकते हैं तो आप लोग वीडियो को पूरा देखेगा और जी क्लास बन है इससे आगे भी इस पर क्लास आती रहेंगे और ऐसे सभी के इंडियर जो जहारकंड हाई स्कूल टीचर जानी के जहारकंड टीजी इंग्लिस नाइन टू टैन के लिए प्लास में एड़ीशन चाते हैं तो बिलकुल फ्रेस बहत स्टार्ट हो गया है बिलकुल नए तरीके से तो आप लोग उसमें एड़ीशन ले सकते हैं जिसकी फीज के वल फिप्टीन हंडेड रुपीज रखे गई है और साथी साथ इस आप स्कोर्स को अनलिमिटेड यूज कर पाएगे इसमें आपको लाइफ क्लासे रिकॉर्डेड क्लासेज डिटिल क्लासेज एमसी गीजुशन सब कुछ सिर्फ फिप्टीन हंडेड रुपीज में बिल जाएगा तो देर मत करिएगा क्योंकि यह ओफर सीमित समय तक है जो पहले आएंगे उनको एडिशन बिल जाएगा बाद में आने वाली के लिए जो फीज है वो बाद में बढ़ सकती है ठीक है तो चलिए देर नहीं करते स्टार्ट कर लेते आज की क्लास को और अगर आप चैनल को पहली बार विजिट करने तो आने वाली अगली क्लासेज के की आप जोनको सबस्क्राइब भी कर सकते हैं इनगिस में लिखना स्टार्ट की है तो यह सारे चीजा भी सपर डिसकॉस करेंगे हैं और आपट टू पॉइंट चलेगी जिसको हम सौन सब्सक्राइब आई-ल या लानीके इंग्लिस में लिखना स्टार्ट में देखते हैं It is also referred as Indian writing in English. कभी-कभी examination में यह इस तरीके से दे दिये जाता है Indian writing in English. तौनों का मतलब वही है Indian English literature यानि के Indian writers के दुवारा लिखा जाने वाला साहित अंग्रेजी भासा में. Okay? So, IWE यानि के Indian writing in English is the body of work by writers in India who write in the English language and whose native और co-native language could be one of the numerous language of India. यानि के Indian writers जिनकी mother tongue या regional language इंडिया में privilege language में से कोई भी एक हो सकती है बट वह foreign language यानि के English में लिखते हैं. Okay? उनका जो topic है वो कुछ भी हो सकता है बट उनका जो writing style है वो English में होता है और उनका जो native है वो Indian आनि के उनकी जो birthplace है वो India का होता है. That is why हम इसको Indian writing in English या फिर Indian English literature की रूप में देखते हैं. Okay? अगर इस तरीके से कुशर आ जाए कि Indian English literature किसे refer करेंगे तो इसमें से आप point note कर सकते हैं. Next, अगले point पर बात कर लेते हैं. Again, the history of Indian writing in English began with the work of Henry Louis Vivian Derogio. आप इसको note कर लिजी का जी इंडियाम पिछली बार examination में पूछा गया था. The history of Indian writing in English began with the works of Henry Louis Vivian Derogio. इसके इंडियर जाने के इन ओथर्स के साथ में जो Indian writing in English से वो start हुआ था, साथिछाथ Michael Madhusadhan Dutt. Okay? And followed by the Ravindranath Tagore. ये बात के writers हैं. सबसे पहले हैं, Lewis Vivian Derogio के starting के साथ में, इन्होंने Indian English literature जाने start किया था, इनकी अपने works के साथ में, English language में. Okay? And Satyajat Shri Arvindu, Arvindu Ghosh. Next one, एक और important point है. R.K. Narayan, मुल्क राजानन, राजाराव. ये तीनों writers हैं, ये इंडिया के Indian English literature में, एक तरीके से three pillars माने जाते हैं. They contributed to the growth and popularity of Indian English fiction in 1930 decades. 1930 के decade में, आरके नारायर, मुल्क राजानन, और राजाराव. ये तीनों ही जो candidates है, तीनों ही writer है, ये बहुत ज्यादा popular थे. आगे बढ़ते हैं, अगला point है हमारे पास. Indian English literature is also associated in some cases with the work of members of the Indianize पूरा. यानि कि ऐसी candidates जो भारती मूल के हैं, बट विदेशों में रहते हैं, लेकिन वो इंडिया के बारे में लिखते हैं, English language में लिखते हैं, लिखते हैं, उन candidates को भी हम Indian English literature के लिए refer कर सकते हैं. Next one, the first book written by an Indian in English was the Travels of Dean Mohamed, इसको आप लोग note कर लिजेगा, ये question directly examination में पूछा जा सकता है, लिखते हैं, अगरा इंग्लिस लेंग्विज, और सी है, the Travels of Dean Mohamed, ये क्या है, और ट्रेवल नरेटिव है, किसके द्वारा लिखा गया है, शेख दीन मोहमेद के द्वारा लिखा गया है, ये भी कुश्यन पूछा जा सकता है, इसको नोट कर लिजेगा, अब इस बुक वाज पूछ इंग्लिस लिट्रेचर की, इन अर्ली इंडियान राइटर्स यूज्ड इंग्लिस अन एडल्टेट, यानी कि शुरुवात में जो इंडियान इंग्लिस ओथर्स थे, वो इंग्लिस को जादा बहतर तरीके से यूज नहीं कर पाते थे, उनकी इंग्लिस में भारती सब्द होगा, यानी कि इंडियान वोर्ट्स का समाविस बहुत ज्यादा मिलता था, इंडियान वोर्ट्स, तू कॉनवे एन एक्स्पीडियंस विच वाज एसेंशली इंडियान, अगला पॉइंट हमारे पास, इन अर्ली स्टेज, यानी कि शुरुवाती तोर पे अगर हम देख ह ज़ाएं, तो जो वेस्टर्ण नोविल से वेस्टर्ण फिक्षन है, उसका यहाँ पर ज्यादा इंपक्ट देखने के लिए मिलता है, उनी चीजों से यहाँ पर राइटर्स ने अपने जो फिक्षन है, उनको लिखना स्टार्ट गिया था, लेकिन जो सबसे ज़ादा इंडियन इंग्लिस राइटिंग कंसिस्ट आप नोन फिक्षनल वर्क्स, आनि कि एसेज, राइटिंग्स, एसेज, डाइरीज, लेक्टर्स यहाँ पर आपको देखने के लिए ज़्यादा बिलती थी, लेकिना लेक्टर्स, डाइरीज, पॉलिटिकल मैनिफिस्टों, आर् अमारे पाद एक टर्म आता है इंडो एंग्लीयन लिटरिचर याध रखेइं का जब भी कहीं यह वोड़ आ जाए इंग्लीयर इसका मतलब है British क्या है तो confus понy के जरूरत नहीं है यहां कहीं भी यह वोड़ आ जाए इंग्लीयर इसका मतलब है British तो यह क्या है इंडो का मतलब है इंडियन British literature आझि कि इंडियन British literature is the general written and created by the Indians through the English लेंग्विज याने के इंग्लिनियों लेंग्विज में लिखा जाने वाला जो लिटेचर है इंडियन के दोवारा लिखा गया है ठीक ना बट माच बैस काड़िए डिकाट को अव दक ओलरियल हैं गवर इंगोवर इंगोवर इन-टर लेकिन क्योंकि इसमें एंगलीन क्रशुदूर दिया यह जो टर्म है इंडो अंगलीयन इसको नकार दिया गया है प्रचलर नहीं है अधार यह मतलब ऊपर चलत तो इसका मतलब यह ओग गा अगलीयन इंडियान 여러분들 वी ऐनलो इंडियन लेट टिचा पीछ वाला टर्म हमारा कहता है행 आनलग इंग्लियन लिट्रिचर और यह क्या है एंग्लो इंडियन लिट्रिचर इसको याद रखना तो इंडियन एज ब्रिटिस राइटर्स इछले वाले में क्या था इंडियन राइटर्स जो इंग्लिस में लेखते थे उनकी राइटिंग्स को हम क्या कहते हैं इंडियन लिट्रि इंडिया के बारे में लिखते रहे हैं तो including Indian as well as British writers who wrote on Indian subjects जो Indian subjects Indian theme पर लिखते हैं चाहे वो British हों या वो इंडियन ठीक है ना ज़्टेकिंड रभिंदर ना टेगोन तोलुदत ठीकिंड ना Paul Scott और किपिलिंग ये कुछ राइटर्स हैं जो के एंग्लो इंडियन लिट्रिचर के अंतरकत आते हैं हालाग कि शरोजने इन आई डू आरें टेगों तोरुदध इस सभी आपके इंग्लिस लिट्रिचर में अगर पूचा जाए तो इंडियन इंग्लिस लिट्रिचर के तौर पे रखे जाती है कि यह प्रिचलन में नहीं है ठीका ठीक के अगा जो शरiew अ मैंने या लृका है इन आद वड़ और वोर्ट हैं रो इंडियन इन इंडिया और सटीजेन अप मिक्स अंडियन ये पे टरनल लन एंडियन एंसेस्ट्रिच जाने कि अगर में दूश्रे सब्दों में कहते हैं तो इंग्ल इंडियन का मतलब ह मिक्स सिटीज सिपका कोई नाग्रिक जैसे कि किसी कि माबाप इंडिया की हो और पिता ब्रेटिस के रहे हो यानि के यूरोपियन रहे हो इस तरीक एक जो उनकी पैरेंटल हिस्ट्री हो उन सभी के अधियेट्स को भी हम एंग्लो इंडियन में सामिल कर सकते हैं एक जांपल के तोर पर यहां पर कुछ इंपोर्टेंट राइटर से जिनकों आप देख लिजिए और कुश्यां आजाए आप नोट कर लिजिए को नहां पर पहला नाम आता है आनन्द केंटिस कुमार स्वामी ठीक है ना इनकी जो मदर थी वो ब्रिटिश थी ओके नेस्ट इ रुट परवार जावाला वाज अब ब्रिटिस एंड अमेरिकन नोबिलिस्ट एंड इसक्री राइटर इसके पॉलिस पेरेंट्स बट सी मेरेट टू एन इंडियान इसके मावा पॉलिस थे बट इन्होंने क्या गिया एक इंडियन से साधी कर लिए नेस्ट अब हम थोड़ इस एसेट बाई दर साहित अकैडमी क्योंकि पिछले जो दो टर्म थे एंडो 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 एंग्लियन लिट्रेचर इसमें क्या था हमें क्या इंडियान की याद आती थी अनिकि जो ब्रिटिस रूल था इंडिया में वो हमें याद आता था एक तरीकी से हमें यह कर दिया देट एट बाई साहित अकैडमी ने किया इस टर्म इस बाडी को असेप्ट किया इंडियन इंगलिश अलिट टिचर को मतलब वही था अब यहां पर स्पेस्विकली इसको बोल दिया कि ऐसे राइटर जो इंडिया के यह जो इंगलिस में देखते हैं वही इसके अं इंडियाज प्रेमियल लेट्रेटी इंस्टूटीशन विच रिकोराइज 24 इंडिया लेंग्विज इंग्ली इंग्लिस आगे बढ़ते हैं तो इसके अंतरगत आप देख लिए जिगा कुछ इंपोर्टेंट राइटर सापको देखने के मिल सकते हैं जैसे हैं रूदियाड क किपलिंग क्यों है या आपको यह आपके एंग्लो इंडिया लिट्रेचर के अंतरगत आते हैं उसका रीजन क्या है कि बाद वन आप दा मुस्ट फेमस एंग्लो इंडिया राइटर्स किपलिंग वाज वान इन बॉंग बिटिस इंडिया जैसा कि मैंने बताया कि इनकी जो वोडर्णनीर हिस्टी या जैउल्किक जो पर मिक्सों चिए इंडिया के मां मां इंडिया होसक्ती है है पेता British हो सकते हैं या इनका कैसी दूसे तरीक के छिरिलेसर्ट से हो सकता है। या या य्कि इंडिया और ब्रिये का मिलीः भगत इसनोग सकते या या यह प्यूर Hybrid हो सकते हैं सबसा इनकी बहुत ही पॉपुलर भूख है जंगल भूख और एक है किम और नियूमरोस पोईम्स एंड शॉर्ट इस्टोरी डैट रिफलेक्ट है एक्सफिरियंस एंड अब्जरवेशन आप ब्रिटिस इंडिया तो कुश्चन आ जाए कि यह कौन है तो आप लोग आसानी से बता स नेस्ट है मेरी मार्गरेट के मेरी मार्गरेट के कभी-कभी शॉर्ड में इनको एम-म्क के नाप से भी जाना जाता है और मोली इनको कहा जाता है तो यह ना वाज ब्रिटिस राइटर हर मोस्ट फेमस बुक इस दो फार प्रिविलिजिंस 1978 में यह पब्लिस कि जा गया था नेस्ट वर अगरा इंपोर्टेंट इनके बारे में एक फेक्ट और समझ लीजिए यह कौन है एम-म्क वाज गोर्न इन सिमिला बिटिस इंडिया यानि के बिलिटिस टायम में इस सिमिला में पैदा हुई थी अन्ड लिब्ड इन ऑपलें शिमिला और हैरिटेज पापर्ट थी फ्रॉम 1915-1989 के पिता की जो बंसानुगत संपति थी उसमें रहती थी 1915-1918 तर ओके नेस्ट इंपोर्टेंट राइटर हैं पॉर मार्क स्कॉट इवाज बॉन इन सुबरबन लंदन स्कॉट वाज पोस्टेट टू इंडिया ये इनका जन्द का हुआ था जन्द तो इ इंडिया में बर्मा में हुई थी एन माल लिया अब हुई थी वर्ल्ड वार शेगेंड के टाइम पर और रिटेंट टू लंडन ही वर्क एज़ा नोटेवल लिट्रेरी एजेंट बिफूर डिसाइडिंग टू राइट फूल टाइफ फ्रॉम 1960 इन 1964 ही रिटरने टू इंड इंडिया से गव्ज़ाइड ठीन हो सकती है लेकिन इंडियां के बारे में वह लिगता हो तो आंगिलो इंडियन राइटीघिंग के अंतर्कट आता है घ। पाद करें इंडियां इंग्लिए लिटेचर यह तो मैंने करा दिया ना करा दिया ठीक है तो बोडी इंडिया निग्लिए लिटेचर इसाथ चाहित्या प्रिमियर लेटरी इंस्टुटूइशन विच रिकोनाइस 24 लंग्वेज इंक्रूडिक इंग्डिस नेस्ट आइटर हम राज मोहन्स वाइब यह बहुत पॉइंट और इस तरीके के कुशन डेफिनेटल आपके एक्जमिनेशन में पूछे जाएंगे ठीक है ना तो राज मोहन्स वाइब क्या है यह फस्ट इंडियन नोबेल है जिसको इंग्लिस लेंग्वेज में लिखा गया था कुशन एक ब और प्यूर इंडियन इंग्लिस ओथर है अगला इंप्रेंट राहिटर है لाल बिहारी डे लाल बिहारी डे पबलिष्ट और हिस्टोरिकल नोब इन्हों ने एक हिस्टोरी का नोबिल पब्लिश्ट की है इसका टाइटल है गोविंदा सामनता या फिर हमें से वोड़ सकते ह है इंडियान इंग्लिस लिटरिचर के अंतरगा तो पहला हिस्टोरिकर नोबल किसके द्वारा लिखा गया है लाल विहारी डेके द्वारा और हिस्टोरिकर नोबल इन सेवन्टीफोर इन एटीन सेवन्टीफोर अल्थो अ कलेक्शन ऑस पोग्ते लस एंड फेरी टेल और जिसका टाइटल है फोग्तिल सो बेंगाल लाइप श्रीट पॉबलिस्ट ऐटीन एटीफुर यह क्या है शॉट इस्टोरिज का कलेक्शन यह भी लाल वी हारी डेके द तो आंसर आपके सामने है, आप इसको नोट चल दी तीगा, यह दो राइटर से ऐसे हैं, जो कापी कम एज में इनकी डेहत हो गई थी, तोरु रत्वा डेहड ओन अर्ली टॉन्टीज और जो कुरुबाव आई है, उनकी डेट थर्टीज के सम्टिंग हो गई थी, बोथ वर्ट टू प्रामिसिंग इंडियन इंग्लिस राइटर्स आप दे नाइंटीन सेंचुरिय, अगला पॉइंट है हमारे पास, अथियानन्दस, ओटो पाइग्राफिक अ डोबिल है, इनका एक शबुना, शबुना और हिस्टोरी और णेटिव क्रिश्यन लाइफ, पूरा टाइटल है, शबुना और स्टोरी और और नेटिव ग्रिश्यन लाइफ, इडवाल पबिलिस्ट सीरियली, सीरियली इन दा मद्रास क्रिशन कॉलेज कहां पर दा मद्रास क्रिशन कॉलेज मैगजीन में 1887 से 1888 तक यह पब्लिस किया गया था इसके दोवारा शाथिया नंदन के दोवारा इन दोवारा शाथिया नंदन इस कमला धुटोरी ओप हिंदू लाइप यह पॉप्लिस किया गयाता है एक दो नोविल है यह एक और टॉपाइग्राफिक अग्राफिक नोविल है और यह इनका सेकंड यानिके लास्ट नोविल है इसके बाद में बात कर लेते हैं अली नाइं कर लेज़े 19 और 1900 के सम्थिंग नाइंटीन के डेकेड में ठांसिट करना स्टार्ट कि आथा आगे बात करें गंधी जी के बारे में तो गांधी में sedition था देश ब्रोधी गत्विद्या थी राजब्रोधी गत्विद्या थी गना 1910 में and was written in indesigned variety of the English language आणि इस तरीके की English language में लिखा गया था जो कि pure English नहीं थी गना pure English language में नहीं थे बट गांधी जी के अपने तरीके की अंग्रे जी में इसको लिखा गया था एंड चेले इंडियन इंग्लिस लिटिचर ऑफ इस्टेंडर इंग्लिस इवन विफोर आरके ना रायर मर आनन्द एंड राजा राज यानि कि इल्लों के एंग्लिस में वर्ग कर ले से पहले ही गांधी जी ने अपना ये एंड श्वराज लिखा था काफी इंड टाइप एंग्लिस नहीं थी बट इस्टेंडर इंग्लिस को एक तरीके से इन्हों ने चिलेंज कर दिया था अपने राइटिंग्स में पदल्ट कर दे रहे थे वेन इन 25 दिसम्बर 1938 को ये हिंदु स्वराज अनवेन कर दिया गया ओपन कर दिया ओपन टुपले इंपोर्टेंट फेक्ट है हमारे पास एक और राजा राओ के बारे में राजा राओ इंडियन फिलोसफर एंड राइटर्स नाम आप लोगो ने बहुत सुना होगा और थर्ड कंटुपुरा यहां पर आपको देखने करें मिलेंगे इसके बाद में एक और इंपोर्टेंट नोवल था अलांकि यह सभी राइटर्स में आपको डिटेल में करांगा बट क्योंकि हम डवलब्मेंट ऑप इंडियन इंग्रिस लिट्रिचर को कर रहे हैं तो हमें ऐसे पॉइंट टूपॉइंट लेकर चलना है जैसे पूरा का प इदी दि नोट सेंट गीच कुर्षंट एंप राइटर्स ठर्पैंट एंडर दूप अबलněस नैंटीन सिक्टी मों साहित तर्केडमी अबॉड है इंग्लिस सिद्धी अबर्ट इनको इंग्रिस लैंग्वीज में लिखिन गेगा जार इंडिया इन टर्म आप दियर स्टे क्यानती है यह नहीं क्या किया था इन्होंने बहुत ही दिचिए स्वाम किया है महाभारत पूट्रांसलेट किया है इंगलेश में ना राइस देन तर इंट्व इंगलिस बित्वीन 1883 तू 1896 इंडर ऐस्थ एक था जैबर बेन-ट्रांसलेटेट इन ट्राइस एंटररी बिटर लैंग्वेज में इंग्लिज लैंग्वेज में पहली बार इसको कम्प्लीट ली किसी व्यक्ती ने टांसलेट किया है इंग्लिश में तो बोकॉने किशारी मोहन गांगुली नेस्ट वन है रविंद्रनाथ टेगॉर दिरेशन है 1861-1941 यह रोट इन बैंगॉली एंग्लिस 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 और इंग्लिस दॉन लेंग्लिस में लिखा शुरुवाती तौर पे बैंगॉली में लिखा जैसे के गीतांजली जिसको स्वंग ओफरिंग के तहत बाद में इंग्लिस में ट्रांसलेट कर दिया गया था जिसकी जो प्रिस्ता बना है इंट्रेक्शन है वो डबलो भी इट्स के दुवारा लिखी गई है और इसके लिए इनको नोबल प्राइज भी मिला था नेस्ट है हमारे पात धन गोपाल मुखर जी लिए धन यह की का यूस में नीवरी मैंडल के लूपर आप्त करने वाले यह पहले इंडियन है इन की विखान को यह वाद मिला था यूस ने निराद चंद्र चवधरी दूरेशन है 1897 1999 इनके जो राइटिंग है वो नॉन फिक्षिनल राइटिंग है तो इनका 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 इन फिक्षिनल वर्क है तो ओटो बाइग्राफिया था प्रेश किया गयता इन विच्छी री डियेट्स है लाइप एक्स्फिरियन्स एन इन फ्रिमेंस विए नॉन फिक्षिनल राइटिंग के लिए जाने जाते हैं बहुत ही प्राइटिंग राइटर है यह नैस्ट पीलाग और पूरा नाम पूछा जाए तो पुरशुत्तम तो आज की क्लास में कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट थे मिलेंगे हम अगली क्लास में अब तक के लिए आप दो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और हमारा टेलीग्राम चैनल है आरार एक फोरोजाबात आप उसको जॉन कर लिए प्रिएगा तेंक यू